नमस्कार असाम के वरिष्ट मुख्यमंत्री आदरनिय सर्मानन सोनवाल जी खेंद्र में मंत्री और मेरे साथी श्री रामेश्वर तेली जी असाम के वित्त मंत्री डॉक्टर हिमानता बिस्वा सर्मा जी और असाम के वरिष्ट मंत्रिगन सांसदगन एमले और अधिकारिगन आप सब को मेरे नमस्कार मगर मेरे बाशन शुरू करने से पहले आज ये चा बगीचा धन पुरश्टकार मेला में भाग लेने के लिए दूर दरास इलाके से आये हुए मेरे चाई बगीचे से बाईों बेहनों आप सब को मेना विनम्र नमस्कार पुरे दुनिया सुबे उट करके फेले अगर एक शब्द बोलता है नींद खुरने के लिए वो है चाई उस चाई के उत्पादन करने वाले आप सब को हर सुबे पुरे दुनिया याद करती है और असाम के चाई के उपर एक ब्रैंड बैल्यू भी है असाम ठी इसको याद करते हैं पुरे दुनिया और मैं शुरुवात में ही उस बात को इसलिए दोरा रही हूँ क्योंकि मेरे बागल बैटे हुए डॉक्टर हिमानता बिस्वसर्मा वो गाना जो हमारे बाई बहन जो बगीचे से आए हुए है वो परंपरागत तरीके से वो नित्य गाना जो हमें हमारे मन शुरुवात से ही अच्छा सोच्वचार के साथ जाना है इसलिए अच्छा गाना भी गा रहे हैं मगर उस गाने में क्या भावना थी और क्या अर्थ ता वो डॉक्टर हिमानता बिस्वा सर्मा ने मुझे बगल में बैटे हुए ट्रांसलेट करके बोल रहे थे मेरे मन में पीडा हुआ मेरे मन में दुख एक तरह के दुख एक विशय बोलने के समय अच्छा लगता है असाम्टी मगर वो गाना के अर्थ और भावना सुनने के बाद मन में एक दम पता ने एक फीलिंग मुझे मन में आया जो पीडा जनक है क्योंकि गाना का अर्थ क्या है आप सब लोग जानते हैं फिर भी मैं आपके सामने जो मैंने समझा उसको बोलना चाहती हूँ सुबे आपके मम्मी जो चाय के काम के लिए पत्था निकलने के लिए जाएगी मैं जाओंगा वो खेती में पानी सही पहुंचाने के लिए मट्टी में काम करने के लिए मगर आप बच्ची बच्ची लोग लड़की लोग चोटे घर में रहो मगर कल रात का खाना का करके यही है न यही है न गाना की आर्थ यही है न हमारे पूरे दुनिया के सुबह उटकर के गरम चाई पी करके आंख खोलो नींद से उटकर के आज दिन बर के आपके जो भी खाज है वो खरो एक करने के लिए जो चाय आप बेजते हो पूरे दुनिया आपके बच्चे कल रात के खाना का करके गर में आपके लिए दुबारा इंतसार बैठना ये हालात बदलना चाहिए ये हालात बिलकुल बदलना चाहिए ये हालात बदलना चाहिए कि आज जिन मस्तूर पुरे दुनिया को चाह बेचती है उनके विवस्ता टीक होना चाहिए गर होना चाहिए पानी होना चाहिए आपके बच्चे के सही खाना मिलना चाहिए समय पर मिलना चाहिए वो भी फ्रेश खाना मिलना चाहिए ना की कल रात की कल दिन की बच्चा हुआ काना यह मैं एकदम आज मुझे वो गाना सुन करके यह नहीं है कि चाई बागान में काम करने वाले के हाला पहले से मालूम नहीं था बिल्कुल मालूम था मगर समय आज चाई बागान दन पुरसकार मेला की जब मन और ध्यान से एक चीफ मिनिस्टर सरवानन जी सोनोवाल जैसे हिरदे से काम करने वाले मन से काम करने वाले दिल से काम करने वाले एक चीफ मिनिस्टर लोगों के हालात समत करके उनको दो दिलाना है उसके लिए काम करते हैं उनके सोच में यही रहता है और उनके रेप्रेसेंटेटिव के नाते है मैं बात हलका सा बोल रही हूँ कामा क्या तासा जो हमारी वरिष्ट MP है चाय बाहान के कहानी मेरे को 2014 से 2014 से लगातर बोल बोल करके बोल बोल करके कुछ करो दी दी चाय बागान के लिए कुछ करो और पलव लोचन जी भी उनके अपने तरीके से याद दिलाते रहते हैं कि क्या है चाय बागान के हालात पुरे दुनिया में आज इतने सारे डेवलेप्मेंट हो रही है क्या हमारे चाय बागान के हक नहीं बनता क्या हमारी चाइबागान के महिला का हक नहीं बनता ये सामसद में ये बात बोल करके चाइबागान के खालात के फूरे विशय समझाया गया है इसलिए और इससे पहले 2014 के सुन्चुनाव से पहले ही मान्य प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदेजी बात बोलते रहते हैं चाइबागान के लोग के लिए हम कुछ करना चाहिए उनके हर बाशन में ये बाल बोते हैं उनके हालात देखो कुछ करना चाहिए हम इसलिए आज प्रदान मंत्री ग्राम सडक योजना आप तक पहुंचता है प्रदान मंत्री आवास योजना आप तक गर लेकर आता है और अभी भी जितने भी लोग उनका गर नहीं है टीक अच्छा सा गर नहीं है उनको गर भी दिलाता है और चाइबागान में जो रहते हैं दूर सिटी से दूर उनको आयुश्मान भारत के योजना के दूरा पांच लाक तक एक साल के अंदर ही जरूरत पड़ते तो इलाज करने का विवस्ता भी आपको प्रदान मंत्री के आयुश्मान भारत के दूरा मिलता है मिलता है कि नहीं मिलता है अगर किसी को नहीं मिलता है जरूर बोलिए क्योंकि आप तक पहुंचाने वाले जिम्मेदारी हमारा है आयुश्मान बारत के पहुंचाने के जिम्मदारी हम सब का है हम पहुंचाएंगे मगर इसमें किसी का भी अगर आईश्मान बारत नहीं मिलता जरूर बोलना क्योंकि पांच लाग तक पूरे पैसा बरने का अवशक्ता नहीं है कागस में आपके नाम लिखने का अवशक्ता नहीं है पेपरलस इलाज मिलता है ऐसे हर एक चाई बागान के रहने वाले के छोटे छोटे समस्या को समझ करके प्रदान मंत्री जी बार बार बोलते हैं ये करो ये करो ये करो पिछले फेब्रूरी को उस समय भी बजट के बाद जब मैं आई थी और उस समय के सरकार क्योंकि बैंक अकाउंट्स में कुछ technical कारण किसी के पास आदार कार नहीं है किसी के पास कुछ और नहीं है किसी के पास वोटर कार नहीं है वस कारण से बैंक अकाउंट में पैसा बरने क्या विवस्ताट तूट पड़ी बैंक में अकाउंट कुला गया था demonetization के बाग मगर उस अकाउंट में क्यूंकि एकाद विशय का खमी थी उसको उप्योग करने में दिक्कत पाया गया था इसलिए उस समय का चाय बगीचा दन पुरसकार मेला उसमें पैसा बरने का जो विवस्ता उस समय था उसमें खम्या थी बहुत सारे लोग को चुट गए पैसा मगर मैं जिस जोश से उस समय आदेश दिया बैंकों को कि ये सही नहीं है आप सब को अकाउंट दुबारा ओपन करिए और उसमें जो भी आइडेंटिटी के साथ विशय है वो सब टीक करिए ये सब